शुरू करते हैं आपकी worksheet नंबर 104 ठीक है? आज आपकी हिंदी की वर्कशीट आई है तो आप लोग लिख लेंगे, पहले इसे अच्छे से लेबल करेंगे, डेट डालेंगे, अपना नाम, अपने टीचर का नाम और क्लास आप लोग लिख लेंगे। अब क्या है देखिए, प्यारे बच्चों यानी हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब? आज हम आपके लिए कुछ पहेलियाँ लाए हैं। अब देखिए, हम आपके लिए कुछ पहेलियाँ लाए हैं, अब आपको पहेलियों को बूझना है, ठीक है? पहेलियों के उत्तर बूझते हुए उनके उत्तर में आ रही पहली आवाज़ भी ध्यान दीजिए, ठीक है? यानी अब आप उत्तर देंगे तो उनके पहली आवाज़ जो आएगी उसका जवाब भी आपको देना है। पहेलियों के उत्तर ढूंढकर उन्हें नीचे दिए गए सही चित्र से भी मिलाइए। अब देखिए, ये आपकी पहेलियाँ हैं, उसके बाद ये आपके चित्र हैं, इनसे आपको मैचिंग भी करनी है। तो चलिए पहले हम पहली को पढ़ते हैं, फिर हम चित्र से मिलाएँगे। क्या लिखा है? लाद के ऊपर मेरे सामान, यानी मेरे ऊपर सामान लाते हो, खेतों से चल दिए किसान, यानी मेरे ऊपर सामान लाद कर खेतों से किसान चल दिए। मेरे ऊपर सब्जी सोती, चाहे पतली हो या मोटी, यानी मेरे ऊपर सारी सब्जियां सोती हैं, चाहे वो पतली हो या फिर मोटी। तो बताइए क्या हो सकता है? बिल्कुल सही, ये होता है ठेली। ठीक है, अगला क्या लिखा है? पानी बरसे छम छम छम, इसको लेकर निकले हम, संग इसके जो ले जाओ, संग इस, इसे जो ले जाओगे, भीगने से बच जाओगे। तो बताइए अब क्या है? बिल्कुल ठीक, अम्ब्रेला। ठीक है, गरम खाता हूँ मैं चाय, ठंडा ज़रा भी मुझे न भाए, सर्दी का मैं दोस्त तुम्हारा, गर्माहट का साथ हमारा। अब ये क्या हो सकता है? बिल्कुल ठीक, गरम बोतल है ना, जो आपकी बॉटल होती है ना केतली वाली, जिसमें चीज़ें गर्म रहती हैं, वो वाली। झमझम झमझम मैं गिरता हूँ, कभी नहीं मैं रोता हूँ, रुकता हूँ, बहता रहता शान से, जैसे गिरता आकाश से। अब बताइए जल्दी से क्या हुआ? बिल्कुल ठीक, ये हो गया आपका झरना। ठीक है, तो अब आप इसको मिला लेंगे अच्छे से। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हम लोग यहाँ क्या लिखा है? क्या आप इन पहेलियों के उत्तर में आने वाली पहली आवाज़ों को पहचान पाए? बिल्कुल पहचान पाए। ये क्या है? थर्मस, तो ये क्या हो जाएगा? थ। ठीक है, उसके बाद ये क्या है? झरना, झा से झरना। ये क्या है फिर आपकी ठेली, ठ से ठेली। उसके बाद क्या है? छा से छाता। तो हमने सारी आवाज़ें पहचान ली ना, तो कहा बिल्कुल सही। छा से छा, यानी छतरी के नाम की जो पहली आवाज़ है वो छा है। ठीक है, झरने के नाम की पहली आवाज़ झा है, और उसके बाद ठेले के नाम की पहली आवाज़ ठा है, जबकि थर्मस के नाम की पहली आवाज़ क्या है? थ।
अब हमने सारे पहचान लिए तो वेरी गुड। अब आप लोग अपने लिए क्लैपिंग करेंगे, आप लोग ने पहचान लिए हैं। चलिए अब यहाँ दूसरा क्वेश्चन लिखा है, बच्चों क्या आपको रंग करना पसंद है? जी मुझे तो बहुत अच्छा लगता है कलर करना। आप लोगों को कलर करना अच्छा लगता है? चलिए तो देखते क्या करना है। नीचे दिए गए चित्र में छ से शुरू होने वाले शब्दों में लाल कलर, अब जो भी चीज़ छ से शुरू होगी उस पर आपको लाल कलर करना है। झ से शुरू होने वाले पर पीला कलर, ठा से शुरू होने वाले पे हरा और थ थर्मस से शुरू होने वाले पे नीला रंग भरना है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो अब बताइए झा से क्या शुरू होता है? बताइए छलनी, ये तो छा से है तो छा से छा से छलनी, इसमें हमें लाल कलर करना है, लीजिए मैंने कर दिया। उसके बाद ये क्या है आपका, ये है आपकी ढ से ढकनी, ठीक है, या फिर ये आपकी थ से थाली है ये, ठीक है। तो ये क्या है, था से थाली, थाली में कौन, था में हमें कौन सा कलर करना है, नीला, तो ये था से थाली में हमने नीला कलर कर दिया, ठीक है। फिर ये क्या है आपका, आ, इसको हम लोग क्या कहेंगे, आ, ये है आपका झा से झूमर, क्या है ये, झूमर, झा से झूमर। तो अब झा से झूमर में कौन सा कलर होना है हमारा, येलो, ठीक है। फिर ये क्या है आपका, ये आपका ठा से ठेली, तो ठेली में कौन सा कलर होना है, हरा, ठीक है। उसके बाद ये क्या है, झा से झाड़ू, तो झाड़ू में कौन सा कलर होना है जल्दी से बताइए, येलो, ठीक है। उसके बाद ये क्या है, था से थैला, तो था से थैला में कौन सा कलर करना है हमें, नीला, है ना, तो नीला कलर कर लेंगे था से थैले में। उसके बाद ये क्या है आपका, झा से झूला, ठीक है, झा से शुरू होने वाले पे हमें कौन सा कलर करना है, नीला, सॉरी सॉरी सॉरी, झा से, हाँ झा से शुरू होने पे हमें पीला ही करना है, ठीक है। तो इस तरह से हम लोग ने इसे कर लिया, आप लोग कर लेंगे आराम से, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब देखिए यहाँ आपको क्या दिया गया है, नीचे दिए गए अक्षरों की आवाज़ को मिलाकर उनसे शब्द बनाना है और उनको पढ़ना है। जैसे कि देखिए न ल नल, प और रा पर, ज और ला जल, भ और रा भर, ठीक है। इसी तरह से देखिए छ और ता छत, पा और रा पर, चा और ला चल, ठीक है। आप इसे पढ़ लेंगे आराम से। चलिए आगे पढ़ते हैं। तो देखिए यहाँ क्या लिखा है, बच्चों अब अपनी कॉपी में नीचे दिए गए अक्षर लिखने का अभ्यास कीजिए। अब आपको अपनी कॉपी पे ये अक्षर लिख के दिखाने हैं। तो देखिए आपकी कॉपी पे इस तरह से आप लिखेंगे छा से छाता, तो कैसे बनता है छा से छाता, पहले आप ऐसे लकीर खींचेंगे, फिर इस तरह से इसको यूं करके मिलाएंगे, ऐसे गोल कर देंगे और ऐसे भी लगा सकते हैं, ठीक है। उसके बाद क्या है, झा से झंडा, तो छोटी सी इमली हम कैसे बनाते हैं, ऐसे बनाते हैं ना छोटी सी इमली, बस इसी के पेट से ऐसे हम आ की तरह डंडा बना देंगे, ये हो जाएगा आपका झा से झंडा। फिर ठा से ठटेरा बहुत आसान है, सर्कल बनाइए, इसके ऊपर ऐसे लकीर खींच के ऐसे कर दीजिए, है ना आसान? अब बनाता है थर्मस। तो थर्मस कैसे बनाते हैं? या से यक बनाते हैं ना हम लोग, ऐसे करके इसको आगे से गोल कर दीजिए, ये हो गया आपका था से थर्मस। तो अब आप लोग मम्मा से एक बार लिखवा लेंगे, फिर मम्मा आपको जब लिख देंगी तो बाकी आप लोग खुद लिख लेंगे, ठीक है? तो चलिए अब यहाँ आपके टीचर्स को बताया गया कि आपको अच्छे से समझाएं। दूसरी बात, आपके पेरेंट्स से कहा गया है कि बच्चों को पानी बर्बाद करने से रोकें और उन्हें बताएं कि नल को कभी भी खुला नहीं छोड़ना चाहिए। अगर पानी बर्बाद होगा तो बाद में फिर हम प्यासे रह जाएंगे, है ना, पीने के लिए फिर पानी ख़त्म हो जाएगा। तो चलिए आज की worksheet को यहीं ख़त्म करते हैं। आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर करें। अगर अभी तक आपने हमारे Channel को सब्सक्राइब नहीं करा है तो प्लीज़ हमारे Channel को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.